हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। आइए आज बायोलॉजी का अध्ययन करते हैं। कक्षा बारह जीव विज्ञान। अभी आपके क्लासेस विद्यालय में नहीं लग पा रही हैं, तो अब ये वीडियो के माध्यम से प्रयास किया जा रहा है कि आपकी पढ़ाई सुचारू रूप से चलती रहे। देखिए, ये आपका कक्षा बारह का कोर्स है। इसमें पाँच यूनिट दी गई हैं। पहले यूनिट में जनन पढ़ना है, दूसरे यूनिट में आनुवंशिकी और विकास है, तीसरे यूनिट में जीव विज्ञान और मानव कल्याण, चौथी यूनिट में जैव प्रौद्योगिकी एवं उसके अनुप्रयोग, पांचवी यूनिट में पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण है। यहाँ पर हम आपको अलग अलग यूनिट पढ़ाएंगे। अभी हमारा प्रयास रहेगा कि इकाई तीन जीव विज्ञान और मानव कल्याण इसको पढ़ा लिया जाए। इसको आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये दिया गया है। ये विषय सूची है। एक एक यूनिट के कई कई अध्याय यहाँ पर बताए गए हैं। वीडियो को आप पॉज कर कर के देखते रहिए और अध्ययन करिए। तो यूनिट तीन का ये पाठ है, लेसन एट, मानव कल्याण में जीव विज्ञान, अर्थात मानव कल्याण में जीव विज्ञान की महत्व उपयोगिता क्या है। तो इस यूनिट का पहला अध्याय है मानव स्वास्थ्य तथा रोग। मानव स्वास्थ्य क्या है और रोग क्या है, इसके संबंध में इस पाठ में अध्ययन करेंगे। यहाँ पर देखिए, इस पाठ में सबसे पहले आपको परिचय दिया गया है और हम आपको पढ़ाएंगे मानव स्वास्थ्य। मानव स्वास्थ्य क्या है?
अर्थात स्वस्थ मनुष्य किसको कहा जाए, कौन स्वस्थ है? देखिए, केवल कोई बीमारी ना होना, आपके शरीर में कोई बीमारी नहीं है तो आप स्वस्थ हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि आप स्वस्थ हैं। स्वस्थ होना एक अलग बात है, आपके शरीर में बीमारी है या नहीं है ये एक अलग बात है। भाई बीमारी है तब तो आप स्वस्थ नहीं हैं, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन बीमारी कोई नहीं है, आपके शरीर के भीतर कोई रोग नहीं है, कोई संक्रामक रोग नहीं है, कोई असंक्रामक रोग नहीं है, फिर भी आप स्वस्थ नहीं हो सकते हैं। ऐसा कहा जा सकता है कि आप स्वस्थ नहीं हैं क्योंकि स्वस्थ होने के और भी पैरामीटर्स हैं, और भी मानक हैं। स्वस्थ होने के और क्या मानक हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम आपको हाईलाइट करके दिखा रहे हैं। ये देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मनुष्य की सारी, एक मिनट, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मनुष्य की शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य की पूर्ण रूपेण कुशलता की अवस्था स्वास्थ्य कहलाती है। है, ठीक है, केवल रोग की अनुपस्थिति ही नहीं। जैसा हमने पहले बताया ना कि आपके शरीर में रोग नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप पूर्णतया स्वस्थ हैं। आप पूर्णतया स्वस्थ तब कहे जाएँगे जब आप शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से पूर्णतया स्वस्थ हों, तभी आपको स्वस्थ कहा जा सकता है। एक स्वस्थ व्यक्ति ही स्वस्थ परिवार और स्वस्थ समाज का निर्माण करता है, जिससे आपका देश स्वस्थ रहता है। स्वस्थ समाज ही अपने देश, अपने परिवार की आर्थिक और सामाजिक उन्नति का आधार होता है। तो सबसे पहले स्वस्थ होना जरूरी है। और आगे देखिए, व्यक्ति विशेष की वैयक्तिक संतुष्टि का भी स्वास्थ्य की परिपूर्णता में महत्वपूर्ण योगदान है। व्यक्ति की आदतें, व्यवहार, चरित्र, व्यक्तिक लक्षण। व्यक्तिक लक्षण समझते हैं मतलब व्यक्तिगत आपके जो लक्षण हैं, आपके क्या आदतें हैं, क्या लक्षण हैं, उसको वैयक्तिक लक्षण कहा जाता है। भौतिक पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण आपके चारों तरफ का जो पर्यावरण है, हवा, पानी, मौसम, तापमान, आर्द्रता, ये सब आपका भौतिक पर्यावरण है। इसके साथ साथ सामाजिक, सामाजिक का मतलब कहीं कंजड़ बस्ती के किनारे आपका परिवार रहता है, मकान बन गया है, तो वैसा आप आप में सामाजिक गुण आएगा। कहीं अच्छे लोगों के आस पड़ोस में आपका मकान है तो वैसा सामाजिक लक्षण आप में आएगा। पढ़े लिखे लोगों के बीच में रहेंगे, उच्च विचार, अच्छी सोच वाले लोगों के आसपास आप रहते हैं तो वैसा विचार आएगा। खराब लोगों के संपर्क में रहते हैं तो वैसा सामाजिक विचार आएगा। हाँ, मतलब जैसी सामाजिक व्यवस्था में आप रह रहे हैं वैसे ही आपके आचार विचार बनेंगे। तो यहाँ पर अपेक्षा की जाती है कि आपका सामाजिक परिवेश भी अच्छा हो, आर्थिक पर्यावरण भी स्वस्थ हो, तभी आप स्वस्थ रह सकते हैं। चित्र आठ दशमलव एक में आप देख सकते हैं स्वास्थ्य के विभिन्न पहलू क्या-क्या हैं, यहाँ आपको बताए गए हैं। शारीरिक स्वास्थ्य, सामाजिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य। वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए इसलिए हम थोड़ा जल्दी और जल्दी बताने की कोशिश करेंगे आपको। और वीडियो को आप जब देखेंगे तो पॉज कर करके इसको अध्ययन कर सकते हैं। इसके नोट्स भी बनाते रहना, और यदि आप रख सकते हैं तो वीडियो को आप रखिए, सेव रखिए कहीं पर और बार-बार देखिए, बार-बार इसका रिवीजन कीजिए। अब ज़रूरत पड़ती है कि अच्छा स्वास्थ्य कैसे बना रहे, हमारा स्वास्थ्य अच्छा कैसे बना रहे, इसके लिए क्या-क्या ज़रूरतें होती हैं। तो अपने स्वास्थ्य को अच्छा बनाए रखने के लिए सबसे ज़रूरी है संतुलित आहार, जो बहुत ही ज़रूरी है। संतुलित आहार जिस, जिसमें प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, पानी, इन सब की उचित मात्रा व्यक्ति को मिल रही है तो व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है। दूसरा है नियमित व्यायाम। आजकल की भागम भाग ज़िंदगी में व्यायाम का अवसर ही नहीं मिलता है किसी को, जबकि व्यायाम भोजन से भी ज़्यादा ज़रूरी है। भोजन तो ज़रूरी है, पर व्यायाम उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद व्यक्तिगत व सामुदायिक स्वच्छता। व्यक्तिगत स्वच्छता क्या है कि आप खुद साफ सुथरा रहिए, स्वच्छ रहिए और अपने परिवेश को भी स्वच्छ रखिए रखिए जहाँ पर आप रहते हैं, आस पड़ोस में कोई किसी तरह की गंदगी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद सामुदायिक स्वच्छता, सामुदायिक स्वच्छता भी रखिए। अपने अड़ोस पड़ोस में नालियाँ गंदी बजबजा रही हैं, बह रही हैं और बहुत लोग गंदगी फैलाते रहते हैं, तो उनको भी समझाइए, उनको रोकिए, उनको गंदगी के नुकसान बताइए। तो इस तरह से आप सामुदायिक स्वच्छता भी बनाए रखिए, मतलब अपने आस पड़ोस और समुदाय में भी आप स्वच्छता बनाने के प्रयास करिए, लोगों को समझा करके, बता करके, उसके फ़ायदे बताइए, उसके नुकसान बताइए। इसके बाद स्वस्थ पर्यावरण, जब सामुदायिक स्वच्छता होगी तो पर्यावरण स्वस्थ रहेगा। टीकाकरण भी आवश्यक है। स्वस्थ रहने के लिए टीकाकरण, जन्म से पहले जो टीका लगते हैं वो और जन्म के बाद जो टीका लगते हैं वो, सभी टीके समय समय पर लगवा लेने चाहिए। इससे आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत रहती है।
फिर आपका स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहता है। रोग वाहकों का नियंत्रण। रोग वाहक क्या होते हैं? जो एक संक्रमित व्यक्ति से, एक बीमार व्यक्ति से, एक रोगी व्यक्ति से रोग के रोगाणुओं को ले जा करके एक स्वस्थ व्यक्ति में ट्रांसमिट कर देते हैं। तो उनका नियंत्रण करना चाहिए। मच्छर हैं, मक्खी हैं, मकड़ी हैं, खटमल हैं, जुएँ हैं, ये सब बीमारियों को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैला देते हैं। तो इनका नियंत्रण रखें या इनसे बचें। अच्छी आदतें, आपकी आदतें अच्छी होनी चाहिए। अच्छी आदत में क्या है? याद करिए वही, early to rise early to bed, ठीक है। वो पूरा पोएम अपने पर लागू करने का प्रयास करिए। समय से उठिए, समय से सोइए, समय से खाइए, समय से पढ़िए, समय से मनोरंजन करिए, समय से घूमने जाइए, समय से वापस आइए। बस यही अच्छी आदतें हैं। समय से भोजन करिए। भोजन करने के अपने नियम होते हैं, सोने के अपने नियम होते हैं, तो सभी नियमों को याद करिए। इसके बाद मनोरंजन, वो भी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसका भी समय होना चाहिए। समय से मनोरंजन करिए। ये नहीं कि दिन भर मनोरंजन ही करते रहो तो बाकी सब काम बेकार हो गए। उचित निद्रा, देखिए जब आपके शयन कक्ष का वातावरण ठीक होगा तभी उचित निद्रा आएगी। पता लगा आप लेट गए, गर्मी लग रही है तो भी सही से नींद नहीं आएगी, ठंडी लग रही है तो भी सही से नींद नहीं आएगी, बारिश हो रही है तो भी सही से नींद नहीं आएगी, कहीं से पानी टपक गया। तो इसलिए आप अपने शयन कक्ष को ऐसा बनाइए, जहाँ भी आप सोते हैं ऐसा रखिए कि कोई बाधा ना उत्पन्न हो सोने में। उचित निद्रा, ठीक है, पूरी नींद लीजिए, छः घंटे आठ घंटे जो भी आपके पास समय है वो पूरी नींद लीजिए और समय से लेट जाइए, समय से सो जाइए और समय से जाग जाइए। तनाव नियंत्रण, सारी बीमारियों का जड़ तनाव। शरीर में अस्सी परसेंट बीमारियाँ जो होती हैं तनाव से ही उत्पन्न होती हैं। तनाव एक ऐसी बीमारी है जिसका ना कोई रोगाणु है ना कीटाणु है, ये परिस्थितियाँ होती हैं और इस परिस्थितियों से व्यक्ति कभी-कभी लड़ नहीं पाता है और तनावग्रस्त हो जाता है। कभी-कभी व्यक्ति खुद परिस्थितियाँ उत्पन्न कर लेता है, कभी-कभी अनचाही परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं, व्यक्ति तनावग्रस्त हो जाता है और उस लंबे समय तक तनाव बना रहना व्यक्ति के स्वास्थ्य के लिए बहुत नुकसानदायक होता है। तनाव से बचे रहने का सबसे उत्तम इलाज कहिए या बचाव कहिए, योगा है। योगा करिए, तनाव मुक्त रहिए। इसके अलावा भी देखिए स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक होते हैं। इसमें पर्यावरणीय प्रदूषण है, रोगाणु हैं, रोगाणु मतलब जैसे जीवाणु, कीटाणु, प्रोटोजोआ, कृमि, ये सब रोगाणु होते हैं, ये आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। आनुवंशिक विसंगतियाँ होती हैं, बहुत आ, बहुत लोगों के मदर फादर में आ, उनकी पीढ़ियों में जो पिछली पीढ़ियाँ उनके पूर्वजों की पीढ़ियाँ थी, उनमें बहुत सारी आनुवंशिक विसंगतियाँ होती हैं ना, तो उससे भी रो व्यक्ति जो है, व्यक्ति का स्वास्थ्य प्रभावित होता है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है त्रुटिपूर्ण जीवन शैली। त्रुटिपूर्ण जीवन शैली क्या है? समय से भोजन नहीं कर रहे हैं, समय से पानी नहीं पी रहे हैं, आवश्यकता अनुसार पानी नहीं पी रहे हैं, कम पी रहे हैं, ज़्यादा पी रहे हैं, पानी पीने का तरीका गलत है, भोजन करने का तरीका गलत है, संतुलित भोजन नहीं मिल रहा है, ये सारी जो त्रुटिपूर्ण जीवन शैली कहलाती है। इसमें खान पान, व्यायाम, नींद सब गड़बड़ा जाता है, उठने बैठने का ढंग सही नहीं है, गलत तरीके से बैठना, गलत तरीके से चलना, सोना, ये सब गंदी आदतें होती हैं। ये भी आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। इसके अलावा देखिए यांत्रिक चोटें, कभी-कभी कुछ कार्य कर रहे हैं कहीं घर में, फैक्ट्री में, संस्थान में कहीं कुछ काम कर रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं या कोई आ, कुछ इस तरह का काम कर रहे हैं तो आपको चोटें लग सकती हैं। तो अब चोट भारी भी हो सकती है, हल्की भी हो सकती है, कहीं ऐसी जगह चोट लग गई जो आपके जी स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर सकती है। ठीक है, तो ये हो गया मानव स्वास्थ्य। अब इसको आप दोबारा फिर से पढ़ेंगे तो आपको मानव स्वास्थ्य के संबंध में अच्छी जानकारी हो जाएगी। अब बात करते हैं रोग क्या है। रोग, रोग किसको कहते हैं, रोग क्या है? देखिए हमारे शरीर में रासायनिक क्रियाएं, भौतिक क्रियाएं लगातार चलती रहती हैं। जब कोई भी ऐसा कारण पैदा हो जाए जो हमारी रासायनिक क्रियाओं की गति को बाधित करे या भौतिक क्रियाओं की गति को बाधित करे, तो उसी अवस्था को रोग कहा जाता है। आगे देखिए, कुछ सामान्य मानव रोग। मनुष्य में सामान्य रूप से जो रोग हो जाते हैं उनका यहाँ पर विवरण दिया गया है। तो मनुष्य में होने वाले सामान्य रोगों को दो समूहों में बांटा गया है। यहाँ पर जन्मजात रोग होते हैं या उनको आनुवंशिक रोग भी कहा जाता है। दूसरे उपार्जित रोग होते हैं। उपार्जित, अर्जित माने कमा लाना, उप माने ऊपरी कमाई, ठीक है, उपार्जित माने ऊपरी कमाई, जो आप के पास नहीं है, जो बीमारियाँ आपके पास बीमारियाँ हैं नहीं लेकिन आप कमा लाते हैं, ठीक है, कहीं से ले आते हैं, जैसे अंडर टेबल कमाई होती है उसको कहते हैं कि उपार्जित करना।
आप सैलरी से अलग से जो घूस मिलती है उसको कहते हैं उपार्जित, ठीक है, ऊपरी कमाई। तो अब कोरोना के संबंध में समझिए, सबको बाहर निकलने के लिए मना किया जाता है, सबको लॉकडाउन में अंदर बंद कर दिया गया है कि बाहर से कहीं कमा के ना ले आओ कोरोना वायरस को, ठीक है। अगर आप बाहर गए, कहीं से आप कमा लाए, माने उपार्जित कर लाए, तो जो आप बाहर से कहीं से ले आ जाते हैं या किसी वाहक के माध्यम से वो आपके पास में बीमारी आ जाती है, तो ऐसी बीमारियों को उपार्जित बीमारी कहा जाता है, उपार्जित रोग कहा जाता है। और जो आपको अपने पूर्वजों से मिलती हैं वो आनुवंशिक बीमारी कहलाती हैं, ठीक है ना, आप समझ गए। तो आनुवंशिक या जन्मजात बीमारियां कौन-कौन सी हो सकती हैं, कुछ दो चार बीमारियों को उदाहरण याद रखिए। हीमोफीलिया, वर्णांधता, थैलेसीमिया, दात्र कोशिका अरक्तता, अल्केप्टोन्यूरिया, रंजक हीनता और फिनाइल कीटोन्यूरिया। ये सब बीमारियां जो होती हैं ये आपकी जन्मजात बीमारियां होती हैं जो आपको आपके पूर्वजों से मिलती हैं कहीं ना कहीं से। इसके बाद में आती हैं उपार्जित बीमारियां, उपार्जित रोग। ये दो तरह की हो सकती हैं, एक तो असंक्रामक या असंचरणीय रोग, जो किसी एक व्यक्ति में हो तो जाती हैं लेकिन उस व्यक्ति से फिर वो दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलती हैं अपने आप, वो उसी व्यक्ति में रहती हैं बीमारियां। तो ऐसी बीमारियों को असंक्रामक रोग कहा जाता है या फिर असंक्रम असंक्रमणीय, असंचरणीय बीमारियां कहा जाता है। इसमें जैसे कुपोषण संबंधी कोई बीमारी है, आपको संतुलित आहार नहीं मिल रहा है तो क्वाशरकोर, मेरास्मस, स्कर्वी रोग, सूखा रोग, बेरी बेरी रोग, ये सब बीमारियां हो जाती हैं। तो अब जैसे आपको सूखा रोग हो गया तो ऐसा थोड़ी कि आपको कोई छू ले या आपके पास बैठ जाए, हाथ मिला ले तो उसको भी सूखा रोग हो जाएगा, नहीं, उसको नहीं होगा। आपको हो गया तो आप ही को होगा, क्योंकि ये असंक्रामक बीमारी है, है उपार्जित बीमारी। उपार्जित इसलिए कि आपने संतुलित आहार नहीं लिया, इसलिए आपको सूखा रोग हो गया। इसके अलावा भी अपह्रासित रोग हो जाते हैं, जैसे शरीर के अंगों का ठीक से काम न करना है, मोतियाबिंद, हृदय के कम कमजोरी, हृदय का कोरोनरी रोग, कोरोनरी आर्टरी होती है उसमें लिपिड्स का जमाव हो जाता है तो हार्ट बीट प्रभावित होती है, उसको कोरोनरी रोग कहते हैं हृदय का। इसके अलावा आर्थराइटिस, मतलब शरीर के सभी जोड़ों में दर्द बन जाना। फिर एलर्जी, कुछ लोगों में इम्यूनिटी या तो हाइपर इम्यूनिटी हो जाती है, हाइपर सेंसिटिव इम्यूनिटी, ठीक है, तो एलर्जी होता है, या फिर उनमें किसी एक पदार्थ के प्रति एलर्जी हो जाती है। वो पदार्थ कुछ भी हो सकता है, ये उस व्यक्ति पर डिपेंड करता है कि उसका शरीर किस पदार्थ से एलर्जी करता है। तो ये भी संक्रामक रोग नहीं है, उपार्जित लेकिन संक्रामक नहीं है।
कैंसर कैंसर भी इसी तरह का उपार्जित रोग है और संक्रामक नहीं है, दूसरों में नहीं फैलेगा, जिसको होगा उसी को रहेगा। और प्रदूषण तथा औद्योगिक संस्थानों से संबंधित रोग इससे भी फैलते हैं। व्यसन तथा निर्भरता, व्यसन व्यसन मतलब तंबाकू खाना, सिगरेट पीना, भाँग खाना, अफीम खाना, चरस गांजा या ड्रग्स का सेवन, टैबलेट्स ले लेते हैं लोग, तो इसको कहते हैं व्यसन, ठीक है। अब व्यसन से भी बीमारियाँ फैलती हैं और व्यसन से जिस व्यक्ति को बीमारी हो जाएगी उसी को रहेगी, वो संक्रामक नहीं है लेकिन रोग है। व्यसन से यदि बीमारी उत्पन्न हो गई आपको, आप व्यसनी हैं, तो वो बीमारी फिर आपको लग जाएगी। अब दूसरे जो संक्रामक रोग होते हैं, ये रोग विभिन्न रोगाणुओं से, रोगाणु क्या है, जैसे विषाणु, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, कृमि। आपको वर्गीकरण में जीवाणु, कवक और प्रोटोजोआ ये सब पढ़ाए गए हैं, क्या होते हैं, कृमि क्या होते हैं। कृमि का मतलब है जैसे round worm, pin worm, hook worm, ठीक है। इसके अलावा आपको लीवर फ्लूक पढ़ाया गया है, प्लेटीहेलमिन्थीस में प्लेनेरिया पढ़ाया गया है। ये सब कृमि हैं। नेमेटोड्स होते हैं, एस्कैरिस, एस्कैरिस होता है ना, जैसे पशुओं के बच्चों में कभी कभी कहते हैं हिरुआ पड़ गया, हिरुआ, तो केचुआ जैसा निकलता है जब उसको पिपराजीन सिरप पियाया जाता है तो, तो वो हिरुआ, वो कृमि होता है। इस तरह के कृमि मनुष्य के भी शरीर में विभिन्न माध्यमों से प्रवेश कर जाते हैं और व्यक्ति को रोगी बना देते हैं। ये सब संक्रामक रोग होते हैं, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाते हैं। अब संक्रामक रोग भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रत्यक्ष संक्रमण, दूसरा अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में सीधे कांटेक्ट से, छींकने से, खांसने से, छूने से जो बीमारियां बढ़ जाती हैं वो तो प्रत्यक्ष संक्रमण का उदाहरण होती हैं। और जो किसी वाहक के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ले जाई जाती हैं वो अप्रत्यक्ष संक्रमण बीमारियां कहलाती हैं। जैसे मक्खी के द्वारा, मच्छर के द्वारा, कुत्ते, बिल्ली, बंदर आदि के द्वारा कोई रोग फैलाया जाता है। किसी एक व्यक्ति में मान लीजिए कि मलेरिया है और उसको मच्छर ने काट लिया, अब वही मच्छर जब दूसरे व्यक्ति में जाके स्वस्थ व्यक्ति में काटेगा तो वहाँ वो मलेरिया के कीटाणु को पहुँचा देगा। तो ये होगी अप्रत्यक्ष संक्रमण बीमारी, ठीक है।
देखिए यहाँ पर अब रोगजनक का शरीर में प्रवेश मार्ग क्या होता है? प्रवेश मार्ग, अरे प्रवेश मार्ग क्या होगा भाई? आप पानी पियेंगे, भोजन करेंगे, यदि वो भोजन पानी संक्रमित है तो मुँह से खाएँगे, मुँह से आपके शरीर में प्रवेश कर जाएगा। या फिर हवा संक्रमित है या कोई भी रोगाणु जो हवा में उपलब्ध है, उपस्थित है और आप सांस ले रहे हैं तो आपके नाक से आपके शरीर में चला जाएगा, वो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करेगा। इसके अलावा यदि आप किसी को खुजली है, दाद है, खाज है, इस तरह की चीज़ें हैं और उसके कपड़े बर्तन का प्रयोग करते हो तो आपके हाथों के नाखून के जगह में फंस सकता है उसका कीटाणु। आपने कहीं आप खुजली हो गई शरीर में, आपने खुजला दिया, ज़्यादा खुजला दिया और वहाँ पर ब्लड हो गया, थोड़ा सा खून निकल आया, उस खून में कीटाणु टच कर गया तो वो सीधे आपके शरीर में खून से, जहाँ भी आपने खुजलाया था वहाँ से वो सीधे खून के माध्यम से, रक्त के माध्यम से आपके शरीर में प्रवेश कर जाएगा। तो इस तरह से रोगजनक शरीर में नाक से, मुँह से या किसी ऐसी जगह जहाँ पर कोई संक्रमण पहले से है, घाव है और वहाँ कीटाणु पहुँच गया तो वो सीधे आपके शरीर को संक्रमित कर सकता है। इसके बाद में आगे देखिए कैसे उत्पन्न करते हैं रोगजनक रोग। मतलब रोगजनक जो है, जो कीटाणु होते हैं, जो रोगाणु होते हैं, जो पैथोजेंस, इन्फेक्टेंट्स, वो रोग कैसे पैदा करते हैं? ज़ाहिर सी बात है, जब रोगाणु शरीर में जाएगा तो उसका एक तरीका होगा रोग पैदा करने का। कैसे पैदा करेगा रोग, कैसे उत्पन्न करेगा? आपके शरीर की, हमने पहले बताया था ना कि रासायनिक क्रियाओं को या भौतिक क्रियाओं को बाधित करेगा और इस प्रकार आप रोगी बन जाएँगे। तो रोगाणु जो जाता है वो आपके शरीर में या तो आपके ऊतक की क्षति करेगा, आपके टिश्यूज़ को डैमेज करेगा, या फिर ऐसे रोगाणु होते हैं जो टॉक्सिन का स्राव करते हैं, विष का स्राव करते हैं, और यह विष जब आपके शरीर के एंजाइम से क्रिया करेगा तो शरीर में अवांछित चीज़ें बनने लगेंगी, और वो अवांछित चीज़ें जो बनती हैं, जो अवांछित तत्व बनेंगे, वो आपके शरीर की रासायनिक क्रियाओं को प्रभावित करेंगे। जब रासायनिक क्रियाएं प्रभावित होंगी तो शरीर रोगी हो जाएगा। इसके बाद में देखिए रोग चक्र, रोग चक्र आप पढ़ सकते हैं। रोग चक्र, जिस रोग चक्र को तोड़ने के लिए अभी लॉकडाउन चल रहा है, ठीक है, कि रोगजनक जो है जिस स्रोत से निकला है वो एक व्यक्ति में गया, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाएगा, दूसरे से तीसरे व्यक्ति में जाएगा। इस बीच वो संक्रमित व्यक्ति यदि किन्हीं वस्तुओं को, पदार्थों को छूता है तो उनमें भी वायरस चिपक जाता है। फिर उन वस्तुओं को कोई स्वस्थ व्यक्ति छुएगा तो उस व्यक्ति में वायरस चला जाएगा। अगर इस बीच में कांटेक्ट छूट जाए, जिस एक व्यक्ति को संक्रमण हुआ है वो व्यक्ति एक जगह पर फिक्स हो जाए, रोक दिया जाए उसको कहीं पर, वो उससे छुई हुई कोई भी वस्तु को कोई स्वस्थ व्यक्ति ना छूने पाए तो चक्र टूट गया। चक्र टूट गया तो उसका संक्रमण आगे नहीं बढ़ पाएगा। ठीक है, यही बात इसमें बताई गई है आपको। अब यहाँ पर आगे आपको हम बताते हैं रोगजनक का स्रोत। रोगजनक, ध्यान दीजिए, रोगजनक मतलब जिससे रोग पैदा हो रहा है उसका स्रोत क्या है। तो इसका सबसे बढ़िया उदाहरण आपको हम बता रहे हैं कोरोना वायरस अभी जो चल रहा है, कोविड नाइन्टीन। वैज्ञानिकों की रिसर्च में ये निकल के आया है कि कोविड नाइन्टीन सबसे पहले चमगादड़ में पाया गया और चमगादड़ से ये बंदर में आया, बंदर से मनुष्य में पहुँच गया। कुछ लोग बता रहे हैं चमगादड़ से कबूतर में आया। वैज्ञानिकों की रिसर्च है, हमने कहीं अखबार में पढ़ा था पहले, तो चमगादड़ से कबूतर में आया और कबूतर से मनुष्य में पहुँच गया। अब सच क्या है ये तो तथ्यों पर आधारित है, अभी इसका परिणाम नहीं निकल के आए। वैज्ञानिकों का जो रिसर्च हुई है वो रिसर्चें छपी हैं, उसके अनुसार मैं बता रहा हूँ। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि शुरुआत कहाँ से हुई उस रोग जनक की, उस वायरस की, उस जीवाणु की, उस कीटाणु की या कृमि की, कहाँ से शुरुआत हुई, वो सबसे पहले कहाँ था, उसी को स्रोत कहा जाता है रोगजनक का। ठीक है, वो किसी खाद्य पदार्थ में हो सकता है, जल में भी हो सकता है, मिट्टी में हो सकता है, वायु में हो सकता है। कुछ रोगजनक जो होते हैं वो जीवाणुओं, कवकों, मृत कार्बनिक पदार्थ में और मल मूत्र में भी पाए जाते हैं। कृमियों के अंडे प्रायः मिट्टी में, मल आदि में भी पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से रोगजनक का स्रोत आप समझ गए होंगे, जहाँ से रोगजनक सबसे पहले चलता है, जहाँ सबसे पहले वो उत्पन्न होता है, उसी को रोगजनक का स्रोत कहा जाता है। यहाँ एक तालिका बताई गई है। इस तालिका में देखिए कुछ परजीवियों के नाम दिए गए हैं और इन परजीवियों से कौन सी बीमारी होती है, कौन सा रोग होता है, उसके सामने उसका रोग का नाम दिया गया है। तो ये आप आराम से पढ़ सकते हैं। इसके आगे का टॉपिक हम आपको अगले वीडियो में देंगे। ठीक है, ध्यान से पढ़िए, नोट्स ज़रूर बनाते रहिए। ये आपका सिलेबस है, इसको सिर्फ एक तरफ पढ़ा और दूसरी तरफ छोड़ दिया, भूल गए, ऐसा मत करिए। इसको पढ़िए, इसमें से वीडियो को पाज करते रहिए, पाज कर करके इसका नोट्स बनाते रहिए, फिर चेक कर लिया जाएगा। Okay, thank you.